नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। एक दोस्त ऐसा भी हो जो सिर्फ मेरा हो, मैं रोऊं तो मुझे हंसाए, मैं रूठूं तो मुझे मनाए। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाइयां और शुभकामनाएं हो। तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। आपका दिमाग कितना भी तेज क्यों ना हो, नसीब के बिना आप जीत नहीं सकते। जब आप बोलते हो तो आप वही दोहराते हो जो आप जानते हो, लेकिन जब आप सुनते हो तो आप कुछ नया सीखते हो। जो आपके सीखने की क्षमता है वो एक उपहार है, जो आपके सीखने की योग्यता है वो आपका कौशल है, और आपके सीखने की इच्छा एक विकल्प है। कभी भी किसी की मजबूरी पर मत हंसो, क्योंकि कोई भी मजबूरी को खरीद कर नहीं लाता। वक्त की मार से हमेशा डर कर रहो, क्योंकि बुरा वक्त कभी पूछ कर नहीं आता। हमारी जिंदगी का इकलौता मकसद है खुश रहना। याद रखना, बीरबल चाहे कितना भी अकलमंद था, लेकिन बादशाह नहीं बन सका। आप ना तो खुद को गले लगा सकते हो और ना ही अपने कंधे पर सर रख सकते हो। इसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके पास नैनो कार है या मर्सिडीज है, सड़क वही रहेगी। घड़ी आप चाहे कितनी भी महंगी पहन लो, समय वही रहेगा। कमाई कम या ज्यादा हो सकती है, लेकिन हर घर में रोटी का साइज एक ही है। वो स्वाद बदला लेने में कहां, जो सामने वाले को बदल देने में है। अगर कोई बधाई देने वाला ना हो तो सफलता भी फीकी लगती है, मगर विफलता भी सुंदर लगती है जब कोई आपके साथ खड़ा हो। अगर आपके जीवन में दुख है तो उन्हें कोसो मत, क्योंकि जब भी ये आते हैं तो कुछ नया सिखा कर जाते हैं। अगर भगवान ने तुमसे कुछ लिया है तो तुम्हें उससे बेहतर भी वापस मिलेगा। हम जिंदगी एक बार ही जीते हैं, लेकिन अगर हम उसे अच्छे ढंग से जिएं तो एक बार ही काफी है। अगर आप एक खुशहाल जिंदगी जीना चाहते हो तो उसे अपने लक्ष्य से जोड़ो, ना कि किसी इंसान से और ना ही चीजों से। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग बन रहा है येलो कलर यानी कि पीला, और भाग्यशाली अंक यानी कि लकी नंबर रहेगा नंबर छः। आज आपको चाहिए कि आप जो भी फैसला ले सोच समझ कर लीजिएगा। आपको क्या चाहिए ये आपको तय करना होगा। फैसला लेते समय अपने गुण और भावनाओं को समझकर निर्णय लीजिएगा। केवल अपने अहंकार को बनाए रखने की वजह से आप ज़रूरत से ज़्यादा ही जिम्मेदारी ले सकते हैं, जो आपको आगे चलकर तकलीफ भी दे सकती है।
परिवार के व्यक्ति खास करके भाई या बहन के साथ खुद की तुलना करने से परहेज रखें। साथ ही में आज विवाद की प्रॉपर्टी से दूर हो जाइएगा। किसी के मामले में गवाही या गारंटी देने से बचना होगा आपको, वरना आप खामखा आपकी जो इमेज है वो खराब हो सकती है। पेट में आज कई लोगों को खिंचाव हो सकता है, जिससे आपको काफ़ी कष्ट रहेगा पूरा दिन। इसके साथ ही सितारे आपके बारे में कहते हैं कि आज का दिन जो है ज़्यादातर समय रचनात्मक कार्यों में आप स्पेंड कर पाएंगे। घर में नवीनीकरण, साज सज्जा से रिलेटेड काफ़ी चीज़ें आप बदलाव करेंगे, रूपरेखा घर की बदल सकते हैं। काफ़ी शॉपिंग हो सकती है इस चीज़ में, लेकिन हाँ बजट को देखकर ही शॉपिंग कीजिएगा, चादर देखकर पैर पसारे तो ज़्यादा बेटर है। साथ ही में बच्चों की तरफ से उनके कैरियर से रिलेटेड कोई बहुत ही अच्छा समाचार मिल सकता है। हो सकता है कि आपको विदेश से कोई आमंत्रण आए भविष्य में। लेकिन हाँ, फिजूल के कार्य में समय स्पेंड करने से आपके कई इंपॉर्टेंट काम भी आज के रुक सकते हैं। दूसरों की बातों में जो है अपना समय ज़ाया मत कीजिएगा। आपको जो है आज काफ़ी हद तक तनाव भी रह सकता है। अपने स्वभाव में ठहराव लाना होगा, क्योंकि गुस्से की वजह से कुछ संबंध भी खराब नजर आ रहे हैं। तो आपको जो है गुस्सा नहीं करना है, सोच समझकर हर चीज़ का फैसला लेना होगा। तोल मारकर बोले तो ज़्यादा बेटर है। सबसे पहले जो है आपको दूसरों की सुननी चाहिए, फिर अपनी कहनी चाहिए। इसके साथ ही आज आने वाली परिस्थितियों में सबसे ज़्यादा प्राधान्य आप खुद प्रॉब्लम को सुलझाने में दें, यानी कि आप सबसे ज़्यादा अपनी प्रॉब्लम्स को अगर आप पहले सुलझाते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। किसी और को मत बीच में आने दीजिएगा। आर्थिक स्थिति ठीक करने का ध्यान देना होगा आपको। दोस्तों के द्वारा मिल रहा सहयोग आपका विश्वास कायम करेगा उन पर। युवाओं को खुद को साबित करने के लिए और भी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी आज के दिन। मेडिटेशन के ज़रिए आपका फोकस बढ़ेगा ही, साथ में अच्छे जो रिजल्ट हैं वो भी आपको आज मिल सकते हैं। आज ऑनलाइन शॉपिंग और मस्ती भरे क्रियाकलापों में समय स्पेंड हो सकता है आपका। रचनात्मक संबंधी कार्यों में भी आपकी रुचि बनी रहेगी। युवाओं को कैरियर से रिलेटेड कोई शुभ सूचना मिल सकती है, जिससे जो है आप काफ़ी हद तक जो है अपने आप को तनाव से रहित महसूस भी कर पाएंगे। अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित बनाकर रखना बहुत ज़रूरी है आपके लिए, जो आपको करना चाहिए, नहीं तो लापरवाही की वजह से आपका कोई इंपॉर्टेंट काम भी छूट सकता है। बच्चों की जो गतिविधियां हैं उस पर आपको फोकस करना पड़ेगा। दोस्तों पर भी उनकी कड़ी नज़र रखनी पड़ेगी, कहीं गलत संगति में ना पड़ जाएं आपके बच्चे, तो आपको ध्यान देना है इस बात का। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। आज मीडिया, शेयर्स, कंप्यूटर आदि से रिलेटेड जिनके काम है, बिजनेस हैं, वो काफ़ी हद तक सफलता में रहेंगे, आगे बढ़ते नजर आएंगे। आर्थिक स्थिति बेहतर बनी रहेगी, लेकिन अभी किसी भी नए काम को शुरू करने के लिए समय बेहतर नहीं है।
इसलिए जो है वर्तमान कार्यों पर अपना ध्यान फोकस करके रखिएगा। काम के बारे में की लापरवाही से वरिष्ठाओं का आपके ऊपर का विश्वास कम हो सकता है, बॉस पर भी इसका असर देखने को मिल सकता है। इसलिए जो है आपको जो है बनाकर रखना पड़ेगा, हर काम को सावधानी से करना पड़ेगा। व्यवसायिक गतिविधियों में बहुत ही ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत रहेगी, क्योंकि ज़रा सी लापरवाही की वजह से बहुत ही बड़ा नुकसान आपको झेलना पड़ सकता है। सहयोगी और कर्मचारियों की गतिविधियों पर भी पैनी नज़र रखना बेहद ज़रूरी है और आपको रखनी पड़ेगी। इसके साथ ही आज नेतृत्व गुण होने के बावजूद भी आज आप सही तरीके से मार्गदर्शन नहीं कर पाएंगे। आज आपको अपने कैरियर से रिलेटेड काफ़ी जो चीज़ें हैं वो देखनी चाहिए। आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, कौन सा फैसला लेना है, अपने करियर से रिलेटेड आपको सोच विचार करना चाहिए। जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे थे उनको नौकरी भी मिल सकती है। साथ में नौकरी करने वाले लोगों को मार्केटिंग में फ़ायदा हो सकता है। जो लोग मार्केटिंग करते हैं उनके लिए आज बढ़िया दिन कहा जा सकता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की लव लाइफ के बारे में। तो आज की जो लव लाइफ कहती है आपके बारे में, पति पत्नी के संबंध बहुत ही बढ़िया रहेंगे। प्रेम संबंधों में पारिवारिक स्वीकृति मिलने से जल्दी ही विवाह में परिणित होने के अवसर भी बन सकते हैं। साथ ही में आज लव लाइफ के बारे में भविष्य से जुड़े चिंता सता सकते हैं आपको, लेकिन आप में से ज़्यादातर लोगों का आज जो दिन है वो काफ़ी यादगार बना रहेगा। आप किसी रोमांटिक डेट या डिनर पर जा सकते हैं जो कि दिन को और भी खुशनुमा बना सकती है। दिन भर की थकान और रात का डिनर बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। अविवाहित लोग विवाह योग्य व्यक्ति से मिल सकते हैं। आंखें दो चार भी हो सकते हैं। हो सकता है कि आज आपको अपना हमसफ़र वहीं चलते फिरते या फिर ऑफिस में ही मिल जाए। पति पत्नी के आपसी संबंध बहुत ही मधुर नजर आ रहे हैं आज के दिन। प्रेम संबंधों में पारदर्शिता रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो कोई गलतफहमी भी आपस में उत्पन्न हो सकती है, तो ध्यान रखिएगा इस बात का। बात करें अब हम स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य आपके बारे में कहता है आज का कि गैस और कब्ज जैसी शिकायत हो सकती है। तरल पदार्थों का ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में सेवन करना होगा जिनमें फाइबर ज़्यादा हो। स्पेशली आपको फ्रूट लेना चाहिए और मैदे वाली चीज़ों से परहेज़ करना होगा। जीवन शैली का जो असर है वो सेहत पर मत होने दीजिएगा, यानी कि अगर आप टेंशन लेते हैं तो उसका असर तो होगा ही, इसीलिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपके शरीर पर इसका असर ना दिख पाए। होम्योपैथी के उपयोग से मन की चंचलता कम हो सकती है। होम्योपैथिक इलाज बेहद बढ़िया इलाज है। आज जो आपकी अगर पेट में कोई परेशानी चल रही है तो लापरवाही बिल्कुल भी मत बरतिएगा। मौसम के चलते बदलते मौसम के इसके कारण ये सब चीज़ें हो रही हैं, तो आपको समय पर मेडिसिन ले लेनी चाहिए, तभी आपका जो पेट है वो ठीक हो सकता है। और हाँ, इसके साथ ही परहेज़ करने के परहेज़ ज़रूर कीजिएगा। हल्का फुल्का जो खाना है वो लेते रहिएगा।
चलिए अंत में बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आपका आपका विशेष उपाय कहता है कि आज आपको जो है पीले वस्त्र धारण करने चाहिए और पीली चीज़ों का दान करना चाहिए। जैसे कि आप केले वगैरह भी दान कर सकते हैं मंदिर में, तो वो बहुत ही बढ़िया रहेगा। साथ ही में अगर आप आज के दिन व्रत की कथा पढ़ते हैं और साथ में आज जो है रामायण का पाठ पढ़ते हैं या बजरंग बाण का पाठ पढ़ते हैं तो आपको बहुत ही हद तक नतीजे अच्छे मिल सकते हैं। इससे आपके काम में कोई रुकावट नहीं आएगी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।